महिलाओं की तरफ से मैं बहुत संख्शेप छोटी सी बात आपसे अपील करना चाहती हूँ जो कौम अपनी बढ़ाई करती रहती है अपना आत्म चिंतन नहीं करती उसकी गती रुक जाती है प्रगती की पहले भी बात कही गई लेकिन मैं तीन चीजों की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहती हूँ हमारी युवापिडी बड़ी आकर्शित हो रही है एक नशे की आदर एक अपराधों की तरफ आकर्शन और एक लापरवा तेज ड्राइविंग के प्रती आकर्शन महिलाओं के नाम से लोटरी डाली एप्लिकेशन लगाते हैं और महिला जो घर की लक्षमी होती है उसका नाम बजार में दारू के ठेके के उपर लिग देते हैं एक खास चीज जो मैंने देखी बड़ी नकारात्मत अपनी अपनी जाती के अपराधियों का पक्ष लेना शुरू कर दिया है सबने पितर बना दिया है अपनी अपनी जाती के अपराधियों को ये अपराधी खुद बरबाद होते हैं और अपने पीछे पूरी युवा पी पहलवानी में अपराद के कारण आज दिल्ली में जेल की सलाखों के पीछे बैठे हैं ये हमारे लिए दुख की और शर्म की बात है और तीसरी चीज तेज ड्राइविंग एक लाख युवक बाकी बड़े उम्र के लोग अलग हैं एक लाख युवक जान गमाते हैं हर साल ला में बदल जाता है क्या बीठती होगी उस मां के उपर जो अपने जाते हुए बेटे की पीठ देखती है और आते हुए बेटे का मुह नहीं देख पाती है आप लोग क्या सोचते हैं अगर आप अपनी पावर दिखाना चाहते हैं तो मिलखा सिंग की तरह तेज दोड़िये या कि आप निरत चोपडा की तरह देवेंदर जाजडिया की तरह आप तेज भाला फैंकिये मोटर साइकिल का कान मरोडने में या तेज गती से कार भगाने में कोई बहादूरी नहीं होती अगर आप सोचते हैं कि आप बड़े हैंडसम और डैशिंग दिखते हैं तेज गा चारी चला ये आपकी जिन्दगी आपके माता पिता की भी एक चोटी सी चीज और कहना चाहती हूं हमारे बुजुर्ग हमें जब पालते हैं जो लोग खेती से बच्चों को पढ़ाते हैं जो लोग चोटी आमदनी में बच्चों को पढ़ाते हैं उनकी पूरी उम्र खप जाती है अपने बच्चों की जिन्दगी बनाने में और उसके बाद दुक्का विशह है बड़ा पीडा दायक सीन में कई जगह देखती हूं कि एक माबाप मेहनत करते हुए हातों में आईटन फड़ जाते हैं एडियां फट जाती हैं कपड़े मेले फट जाते हैं और उसक पुज़ुर्गों को रोटी तो मिल रही है लेकिन इजट से रोटी नहीं मिल रही है इस चीज को बदलने की जरुरत है माबाप मैं आपसे कहती हूं जैसी भी परीस्थिती होती है माता-पिता आपको राजकुमार की तरह पालते हैं आपकी भी ड्यूटी है जैसी आपकी ह मैसियत है बुढ़ापे में उनको बादशाओं की तरह से रखिए उनकी सेवा कीजिए उनका सम्मान कीजिए इस तरह से माता-पिता की सेवा कीजिए वो अपनी जिंदगी आपके लिए कुर्बान कर देते हैं और माताएं बेने बैठी हैं एक छोटी सी लास्ट बात जो मैं क कह रही हूं बेटियों को समझदार बनाईए बेटियों को बेटा मत बनाईए क्योंकि बेटे तो लापरवा होते हैं बेटियों को समझदार बेटी बनाईए जब वो घर से बाहर जाती है तो उसको समझाईए कि वो साथ अपने घर की इजट लेकर के जाती है बेटियों को समझाइए कि कैसे लोग मिठी मिठी बातों का जाल लेकर शिकारियों की तरह से घूमते हैं और अपनी बेटी को संसकार दीजिए कि वो जिस घर में जाए अपने सास ससूर की सेवा करें आज कल मैंने नया ट्रेंड देखा है बेटियां मा मम्मी की तो बहुत चिंता करती है लेकिन सास की चिंता नहीं करती है यह गलत चीज है औरत घर की धूरी होती है अगर व्रद्य लोगों की चिंता नहीं करेंगे तो हमारे व्रद्य लोगों को सुर्क्षा कैसे मिलेगी उन्हें सम्मान कैसे मिलेगा इनकी जिन्दगी खुश कैसे होगी इसलिए कोई भी कौम तभी आगे बढ़ती है जब वो संसकारवान हो जब वो मेहनती हो जब वो शिक्षा पर ध्यान दे हमने ये सब किया है मैं आपको बधाई देती हूँ